नमस्कार साथियों, आज अपन देखेंगे एम्ब्रियोलॉजी या डेवलपमेंटल बायोलॉजी के अंदर एक महत्वपूर्ण टॉपिक टेराटोजेनेसिस या विरूप विज्ञान। साथियों, इसके अंदर अपन देखेंगे कि किस प्रकार डेवलपमेंट के दौरान भ्रूण के अंदर या फीटस में कुछ एबनॉर्मलिटीज रह जाती है। अपन देखते हैं डेली लाइफ में भी किसकी नॉर्मल कुछ जो भ्रूण होते हैं, बच्चे होते हैं, उनमें नॉर्मल डेवलपमेंट नहीं हो पाता है, तो नॉर्मल स्ट्रक्चर्स में कुछ विरूपताएं आ जाती है। वो विरूपताएं किस प्रकार की होती है या वो विरूपताएं क्यों आती है, ये सारा अपन इसके अंदर देखेंगे। तो टेराटोजेनेसिस कहलाता है। टेराटोजेनेसिस का मतलब विरूपता का अध्ययन करना और विज्ञान की वह शाखा जिसमें इसका अध्ययन किया जाता है टेराटोलॉजी कहलाती है, विरूप विज्ञान। तो विरूप विज्ञान टेराटोजेनेसिस जो होता है उसका मतलब होता है occurrence of congenital defects of the foetus, यानी जो भ्रूण होता है उसमें जन्मजात किसी प्रकार की एबनॉर्मलिटी पाया जाना, डिफेक्ट पाया जाना टेराटोजेनेसिस कहलाता है। अब टेराटोजेनेसिस होती क्यों है? टेराटोजेनेसिस जो होती है साथियों वो कुछ केमिकल्स की वजह से हो सकती है। ऐसे केमिकल्स या ड्रग्स को अपन टेराटोजन कहेंगे। जैसे म्यूटेशन जिसको करता है उसको म्यूटाजन कहते हैं, इसी प्रकार टेराटोजेनेसिस जिससे होता है उसको टेराटोजन कहेंगे। तो टेराटोजन क्या-क्या होते हैं? कोई भी ऐसा एजेंट जिसमें अपन दवाइयाँ हो सकती है, कुछ ड्रग्स हो सकती है, केमिकल्स हो सकते हैं, या कुछ बीमारियां जो पैथोजन्स होते हैं वो हो सकते हैं, या एनवायरमेंटल एजेंट्स जैसे पॉल्यूटेंट जो भी है वो हो सकते हैं, जो फीटल डेवलपमेंट जो है उसको नॉर्मल फीटल डेवलपमेंट को डिस्टर्ब करते हैं और भ्रूण में परमानेंट डिफेक्ट्स आ जाती है। ऐसी केमिकल्स को अपन टेराटोजन कहते हैं। कुछ यहाँ पर टेराट जो मेल फॉर्मेशन होता है उसको मेडिकल की भाषा में थोड़ा सा टेक्निकल वर्ड अलग-अलग प्रकार के होते हैं, जो वो टर्मिनोलॉजी अपन देखेंगे। कॉन्जेनाइटल का मतलब होता है जन्मजात ऐसी बीमारियां जो बर्थ के साथ होती है और जिनका पहले क्लिनिकल एविडेंस हो या नहीं हो या कोई फिर बिल्कुल नई प्रकार की हो। एनोमली जो है उसका मतलब होता है जो नॉर्मल होती है, नॉर्मल जो चीज़ कंडीशन होती है, जैसे बच्चे के दो हाथ होनी चाहिए, दो पैर होनी चाहिए, या हाथों में पांच उंगलियां होनी चाहिए, दो आंखें होनी चाहिए, उस नॉर्मल कंडीशन से किसी प्रकार का डेविएशन या अंतर जो आता है उसको अपन एनोमली कहते हैं। मेल फॉर्मेशन जो होता है उसके अंदर जो अंदर की स्ट्रक्चर और जो फंक्शन जो होता है वो किसी प्रकार का फॉल्टी होता है, उसमें किसी प्रकार का विरूपता आती है, उसको मेल फॉर्मेशन कहेंगे। तो ये थोड़े से मेडिकल टर्म्स है। अब देखते हैं कि जो ह्यूमन डेवलपमेंट होता है, आपको पता है साथियों नाइन्टी डेज, नाइन्टी नौ, नाइन मंथ का होता है, वन एट्टी डेज का होता है। उस नाइन मंथ के अंदर तीन ट्राइमेस्टर होते हैं। फर्स्ट ट्राइमेस्टर तीन महीने का, सेकंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर होता है।
शुरू के दो चार जो सात वीक जो होते हैं वहाँ तक उसको भ्रूण या एम्ब्रियो कहते हैं, उसके बाद उसको फीटस कहना शुरू कर देते हैं। तो कौन सा ऐसा टाइम होता है फीटल डेवलपमेंट प्रेग्नेंट फीमेल के अंदर बच्चे का कि इन केमिकल्स का सबसे ज़्यादा असर होता है? तो ये देखा गया है कि जो शुरू का जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है वो बहुत क्रिटिकल होता है। ये जो ब्लू लाइन दिख रही है ये विभिन्न जो ऑर्गन होते हैं उनमें मेल फॉर्मेशन होने के चांसेज जो है शुरू के वीक्स में, शुरू के दो वीक या फर्स्ट ट्राइमेस्टर में सबसे ज़्यादा रिस्क होती है। उसके बाद धीरे धीरे रिस्क थोड़ी सी कम हो जाती है। तो ये एक प्रकार का आपको समझाने के हिसाब से है कि किस समय केमिकल्स का असर सबसे ज़्यादा होगा। तो इसीलिए कहा जाता है कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है कि प्रेग्नेंट वाइफ जो फीमेल होती है वो क्या खा रही है, किस प्रकार की ड्रग्स ले रही है। नॉर्मल अगर बीमारी भी उसको होती है तो ड्रग्स बिना डॉक्टर की परमिशन से, बिना डॉक्टर से कंसल्ट किए नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि उसका इफेक्ट सीधा भ्रूण पर पड़ सकता है, बच्चे पर पड़ सकता है। एफडीए क्लासिफिकेशन कुछ ड्रग्स है जिसको एफडीए ने क्लासीफाई किया है, इनको अपन कैटेगरी वाइज देखते हैं। कैटेगरी ए जो है ये इसकी किसी प्रकार का control human studies with no risk to foetus, इन बीमारियों का फीटस पर कोई असर देखा नहीं गया है और ये ड्रग्स आसानी से ली जा सकती है। आप मेडिकल स्टोर पर देखते हो कि इस प्रकार की कैटेगरी की दवाइयाँ बिना डॉक्टर की परमिशन से नहीं मिलेगी। कैटेगरी बी जो है उसका एडवर्स इफेक्ट ऑन एनिमल्स के ऊपर तो एडवर्स इफेक्ट स्टडी करी गई, लेकिन ह्यूमन के ऊपर अभी विशेष स्टडी नहीं की गई और ये ड्रग्स प्रेगनेंसी में काम में ली जा सकती है। कैटेगरी सी में इनकी भी ह्यूमन के ऊपर कोई ज़्यादा स्टडी नहीं हो पाई है और ये फीटल ह्यूमन फीटस के लिए रिस्क है नहीं है, ये अननोन है और सीरियस कंडीशन में इनको दिया जा सकता है। कैटेगरी डी जो है ये रिस्की है, इसके अंदर ह्यूमन फीटस के ऊपर रिस्क होती है, इसका एविडेंस है और ये सीरियस कंडीशन में डॉक्टर की परमिशन से दी जा सकती है। और कैटेगरी एक्स जो है ये सबसे ज़्यादा घातक होती है और टेराटोजन के अंदर आती है, इनसे फीटल एबनॉर्मलिटीज हो सकती है, इसीलिए मेडिकल स्टोर पर लिखा होता है कि कैटेगरी एक्स की ड्रग्स बिना डॉक्टर की कंसर्न से नहीं मिलेगी। यहाँ पर जब भी आपके क्वेश्चन आता है तो कुछ प्रूवन टेराटोजन यानी कुछ केमिकल्स के नाम आपको हमेशा याद रहनी चाहिए और आगे अपन स्लाइड में देखेंगे कि इन केमिकल्स का फीटस पर क्या डेवलपमेंट होता है, पर्टिकुलर ड्रग्स का एक पर्टिकुलर प्रकार का इफेक्ट होता है, वो भी देखेंगे। पहले ड्रग्स के नाम देख लेते हैं कौन कौन सी टेराटोजन है जो मनुष्य में मेल फॉर्मेशन करती है। पहला है थैलिडोमाइड, ये सबसे कॉमन और सबसे महत्वपूर्ण ड्रग्स है। इसको अमेरिका के अंदर पहले जो प्रेग्नेंट वाइफ होती है उसको वॉमिटिंग की, जी घबराने की समस्या होती है, वहाँ पर ये धड़ल्ले से दी गई तो देखा गया कि जो बच्चे हो रहे थे उनमें फेकोमेली हो गई या जो हाथ पैर जो है वो छोटे रहना शुरू हो गए, इसलिए इसको बैन कर दिया गया। तो इस ड्रग्स का नाम आपको याद रहेगा थैलिडोमाइड। थैलिडोमाइड जो है ये सेडेटिव है और ये उल्टी में दी जाती है प्रेग्नेंट वाइफ को। साइटोटॉक्सिक ड्रग्स जो है फॉलेट एंटागोनिस्टिक है, ये दी ये होती है जो टेराटोजन होती है, एल्कलाइटिंग एजेंट है और लिथियम है जो हार्ट एबनॉर्मलिटी करता है। अल्कोहल जो है प्रेगनेंसी के दौरान कुछ फॉरेन कंट्रीज में और कुछ अपने यहाँ भी जो फीमेल होती है उनको अल्कोहल लेने की आदत होती है, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान अल्कोहल नहीं लेना चाहिए, उससे फीटल अल्कोहल सिंड्रोम हो सकता है। एंटी कंसोलेंट ड्रग्स जो है वेलपोरिक एसिड है, फिनाइटोनिन है, एंटीकोगुलेंट्स ड्रग्स जो है वालफेरिन है, एंटीबायोटिक्स किसी प्रकार की एंटीबायोटिक्स जो होती है वो भी टेराटोजन होती है और वो प्रेगनेंसी के टाइम पर नहीं दी जानी चाहिए। अब आते हैं अपन किस प्रकार का इफेक्ट होता है। तो जब भी ये छोटी छोटी डेफिनेशन आती है साथियों इसके ऊपर कि what is phocomelia या name any two fetal abnormalities in human, तो आपको लिखना है phocomelia. What is the meaning of phocomelia? Shortens और absence of long bones of limbs, यानी हाथ और पैरों का छोटा रह जाना। अपन देखते हैं कि बहुत सारे जो भ्रूण होते बच्चे उनमें हाथ पैर बिल्कुल छोटे होते हैं, वो फेकोमेलिया कहलाता है। या फिर एक्सटर्नल ईयर नहीं होगा, ये सारा होता है थैलिडोमाइड के। अभी अपन ने देखा था थैलिडोमाइड लेने से फेकोमेलिया होता है। अल्कोहल से फीटल अल्कोहल सिंड्रोम एफएएस होता है जिसमें सिर छोटा रह जाता है या इंट्रा यूटेराइन ग्रोथ रिटार्ड हो जाता है अगर लड़की है तो, क्रेनियोफेशियल एबनॉर्मलिटीज हो जाती है। तो इस प्रकार का ये सारा असर बच्चे के तंत्रिका तंत्र या सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर पड़ता है ये अल्कोहल लेने से। फिनाइटोनिन जो है फीटल आइडेंटिन सिंड्रोम हो जाता है जिसमें नेल और डिजिटल जो है हाइपोप्लेसिया हो जाता है, छोटे हो जाते हैं, ओरल क्लैप्स हो जाते हैं, क्लेफ्ट पैलेट, कुछ बच्चों के तालू जो होते हैं वो कटे हुए होते हैं, इसे क्लेफ्ट पैलेट कहते हैं। ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड या फिनाइटोनिन से होती है, एक से ज़्यादा ड्रग से भी एक सेम असर हो सकता है। टेट्रासाइक्लिन से टीथ जो होते हैं वो परमानेंट स्टेनिंग लिए होते हैं, या टीथ जो होते हैं वो भंगुर हो जाएंगे, बहुत जल्दी फट जाएंगे। वालफेरिन जो है उससे हाइपोप्लेसिया ऑफ नेजल ब्रिज होता है और इसका तंत्रिका तंत्र पर असर हो सकता है। तो इस प्रकार से आपको ये देखते हैं। अब आपको डायग्राम से समझाया गया है ये थैलिडोमाइड ड्रग्स का क्या इफेक्ट हो सकता है। ये फेकोमेलिया, ये जो डायग्राम दिख रहा है आपको, देखो इनके हाथ पैर बहुत छोटे हैं, तो ये ड्रग्स जो है फेकोमे-, फेकोमेलिया जो है ये बहुत ही कम यूज़ करनी चाहिए बिना डॉक्टर के एब्सेंस में, और अगर हाथ पैर बिल्कुल भी नहीं हो तो एमेलिया कहलाएगा। फेकोमेलिया और एमेलिया में क्या अंतर है? फेको में छोटे रह जाएंगे हाथ पैर और एमेलिया में बिल्कुल नहीं होंगे। दूसरा है आपको एबनॉर्मलिटी बतानी, पहली एबनॉर्मलिटी हो गई फेकोमेलिया और एमेलिया, वो क्यों होगी? थैलिडोमाइड के कारण होगी। दूसरी है वेलपोरिक, वेलप्रोरिक एसिड जो है ये टेराटोजन है, या यूँ कह सकते हैं कि ये इस प्रकार का केमिकल है जो एबनॉर्मलिटी करता है। और कौन सी एबनॉर्मलिटी करेगा इसमें आपको बताना, स्पाइना बाइफिडा, जो पीछे का स्पाइनल कॉर्ड होता है वो कटा हुआ होता है, वहाँ से खुला हुआ होता है, इसको स्पाइना बाइफिडा कहते हैं। डायग्राम में देख सकते हैं। तो स्पाइना बाइफिडा किसके कारण होगा? वेलप्रोइक एसिड के कारण होगा, टेराटोजन के कारण। उसके अलावा ये बहुत ही कॉमन, सबसे कॉमन अगर टेराटोजेनिस होती है जो अपन डेली लाइफ में देखते हैं वो है पॉलीडेक्टाइली या हेक्साडेक्टाइली। सामान्यतः अपने हाथ और पैरों में पाँच पाँच उंगलियां होती है, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिनमें पाँच से ज़्यादा छः डिजिट भी हो सकती है, इसे पॉलीडेक्टाइली या हेक्साडेक्टाइली कहते हैं। और सबसे अच्छा आपने जानते हो ऋतिक रोशन जो है वो उसके अंदर भी मेल फॉर्मेशन है, हालांकि इसका इफेक्ट ज़्यादा कुछ नहीं होता है, लेकिन पॉलीडेक्टाइली होती है, छः उंगलियों का पाया जाना। सिनडेक्टाइली के अंदर कुछ बच्चों के अंदर उंगलियां आपस में जुड़ी होती है, डायग्राम से देख सकते हो। इसे सिन, सिन का मतलब होता है जुड़ा होना, सिनडेक्टाइली कहलाएगी। तो ये भी एक प्रकार की कंडीशन है मेल फॉर्मेशन की। अब आते हैं कुछ आपने देखा होगा ट्विंस। ट्विंस होते हैं एक सामान्य आपने न्यूज़ में भी देखते हो कि जुड़वा बच्चे जो चिपके हुए होते हैं, जो सियामीज ट्विंस कहलाते हैं, वो ट्विंस भी एक प्रकार का मेल फॉर्मेशन है और वो भी टेराटोजन की वजह से होता है। ट्विंस भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं, अलग-अलग प्रकार से जुड़े हुए होते हैं। क्रोनोफेगस हो सकते हैं, थोरेफे-, थेरेकोपेगस हो सकते हैं या पाइगोफेगस हो सकते हैं। क्रेनोफेगस में सिर जुड़ा होता है और उसको डॉक्टर ऑपरेशन करके हटाता है, खोलता है, काफ़ी रिस्क होती है उसमें। तो किस प्रकार से वो क्रेनोफेगस जो प्रकार का जो होगा उसके अंदर आपस में सिर जुड़े होंगे दोनों ट्विंस के। ये देखो कंडीशन, दोनों के सिर जुड़े होते हैं, क्रेनोफेगस हेड फ्यूजन। उसके अलावा हो सकता है थोरेसोफेगस जो होता है, थोरेकोफेगस यानी छाती से ट्विंस जुड़े होते हैं, वो छाती से जुड़े हो सकते हैं, ये भी एक प्रकार की कंडीशन हो सकती है। पीपीटी। और तीसरी जो है वो पाइगोफेगस यानी नीचे से जुड़े होते हैं, इसमें रिस्क काफ़ी कम होगी।
है ना। तो साथियों आपको ये ट्विंस भी कॉमनली आप ट्विंस देखते हो जिसमें जुड़वा जो होते हैं वो या तो जुड़वा अलग अलग होते हैं, वो तो नॉर्मल ट्विंस आइडेंटिकल ट्विंस हो सकते हैं, उनमें ज़्यादा रिस्क नहीं। लेकिन यहाँ बात कर रहे हैं अपन जुड़वा जो सियामीज ट्विंस होते हैं उनकी, ये थोरेकोफेगस जो है छाती से जुड़े होते हैं ट्विंस, इनको भी अलग करना होता है, इसमें भी काफ़ी रिस्क होती है। ये है पाइगोफेगस जो नीचे से जुड़े हुए, पीछे से जुड़े हुए हैं, इन ये इस प्रकार के ट्विंस पाइगोफेगस कहलाते हैं। तो इस प्रकार को आपको कुछ कॉमन बीमारियां जो होती है वो आपको रटी हुई होनी चाहिए और किस कारण से होती है, टेराटोजन के नाम से आपको याद होने चाहिए। जैसे थैलेडोमाइड है, स्पाइना बाइफिडा जो बीमारी है वो है, थैलेडोमाइड ड्रग्स है, ये सारी वेलपोरिन है, एंटीबायोटिक्स है, इनके नाम आपको हमेशा याद रहनी चाहिए ताकि आप एग्जाम में अच्छी तरह से लिख सको और समझ सको इसको। नेक्स्ट जो है Teratogenesis जो है ये टॉपिक की मेल फॉर्मेशन का है। हम्म, ये देखो स्पाइना बाइफिडा जो है वापस आपको डायग्राम बताया गया है। स्पाइना बाइफिडा फॉलिक एसिड जो है मल्टीविटामिन जो लेते हैं अपन वो इस बीमारी को काफ़ी कम कर देती है, इसीलिए डॉक्टर कहता है कि प्रेगनेंसी में फॉलिक एसिड लेना चाहिए स्पाइना बाइफिडा को रोकने। ये एक देखो बहुत ही कॉमन बीमारी है क्लेफ्ट पैलेट, जो गैप रह जाता है वो गैप क्लेफ्ट पैलेट कहलाता है। इसको ऑपरेशन के द्वारा तालू को जोड़ा जाता है। ये पाइगोफेगस प्रकार के ट्विंस हो गए। ये पैरासिटिक ट्विन, कुछ ट्विंस ऐसे होते हैं जिसमें साथियों अपन ने देखा है अनइक्वल होते हैं। इसमें एक तो एम्ब्रियो, एक जो बच्चा होता है वो तो बिल्कुल नॉर्मल होता है और दूसरा का खाली कुछ पार्ट होता है। अपन ने देखते हैं कि कई बार बच्चे ऐसे होते हैं जिनके चार हाथ होते हैं या दो सिर होते हैं, तो वो दो सिर, एक दूसरा सिर जो होता है वो एक दूसरे ट्विंस का है जिसका पूरा डेवलपमेंट नहीं हो पाया। ऐसे ट्विंस को पैरासाइटिक ट्विंस कहते हैं और नॉर्मल जो पार्ट होता है उसको ऑटोसाइट कहेंगे। तो पैरासाइटिक ट्विंस जो होते हैं ये भी अपन कॉमन लाइफ में कई बार सुनते हैं और देखते हैं। क्लेफ्ट पैलेट हो गया जिसमें तालू जो है कटा हुआ होता है।
तो इन डायग्राम के द्वारा आपको समझाया गया है कि किस प्रकार, ये देखो, ये एक और बीमारी आपको याद रखनी चाहिए जो अपन अखबारों में पढ़ते हैं, हाइड्रोसिफेलस। हाइड्रोसिफेलस जो कंडीशन होती है उसमें बच्चे का सिर नॉर्मल से काफ़ी बड़ा हो जाता है क्योंकि उसमें पानी भर जाता है। सिफेलस का मतलब होता है ब्रेन और हाइड्रो का मतलब वाटर। तो कुछ बच्चों का सिर काफ़ी बड़ा हो जाता है क्योंकि इसमें पानी भर जाता है, तो ये कंडीशन हाइड्रोसिफेलिया कहलाती है, हाइड्रोसिफेलस कहलाती है। और किस बच्चों का सिर छोटा, बिल्कुल सामान्य से काफ़ी छोटा होता है, इसको माइक्रोसिफेली कहते हैं। तो ये भी बीमारियां आपको सेंट्रल नर्वस सिस्टम से संबंधित याद होनी चाहिए, हाइड्रोसिफेलस और ये स्पाइना बाइफिडा थी। तो क्लेफ्ट पैलेट कौन कौन सी बीमारी अपने को याद रखनी है? सबसे कॉमन जो है phocomelia, amelia, spina bifida, cleft palate, microcephalus, hydrocephalus, ये सारी बीमारियों को आपको याद रखना है। तो इस प्रकार से आप ये Teratogenesis वाला टॉपिक अच्छी तरह से तैयार कर सकते हो। धन्यवाद।
ऐसे भैया।